नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपके अपनी यूट्यूब चैनल जीके अचारे में दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारे फ्यूचर वीडियो के नॉडिफिकेशन मिल सकें और आप उनको इजी लिए देख सकें दोस्तों हम बहुत मैनत कर रहे हैं वीडियो बनाने में और आपके लिए क्वेशन्स लाने में तो दोस्तों प्लीज हमारी वीडियों को ज़्यादा से ज्यादा लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं आज का एपिशोड के कम्प्यूटर इलेटिड जी के दोस्तों रोज की तरह है आज का है हमारा super question super question का जैसे कि आप जानते हैं कि इस question का जवाब हम इस episode के last में देंगे तब तक हमारा episode देखते रही है तो आज का super question है LinkedIn LinkedIn एक social networking site है और य brace popular है तो LinkedIn का मुख्यल है कहा है where is the headquarters of LinkedIn इस सवाल का जवाब यदि आप जानते हैं, तो प्लीज हमारे comment box में जरूर comment करें, और यदि आप नहीं जानते हैं, तो प्लीज हम आपको इस सवाल का जवाब जरूर बताएंगे, बाट इस episode के last में, तो बने रही हैं हमारे साथ, चलते हैं हमारे episode को start करते हैं. आज का पहला सवाल है, इन में से इंटरनेट किसके द्वारा चलाया जाता है, इंटरनेट इस रन बाई, विच आफ दी पॉलोविंग्स, आप्सेंस हैं, विएसनल, आईएटीएफ, इंटर एनाईसी, कोई नहीं इन में से, तो दोस्तों, इसका जो सही जवाब है, इन में से किसी के द्वारा इंटरनेट नहीं चलाया जाता है, आज का सवाल नमबर दो, एंटरोइड क्या है, वाट इस एंटरोइड, आप्सेंस हैं, एप्लिकेशन सॉफ्वेर, मोबाइल ओपरेटिंग सिस्टम, प्रोग्रामिंग भासा, या फिर डाटाबेस सिस्टम, और इसका स कास सुरू किया था, अमंग इस, विच कंपनी स्टार्टेड देवलप्मेंट अव एंटरोइड इन अक्टोबर 2003, ऑप्सेंस हैं, गूगल, नौक्या, एंटरोइड इंक, एपल, सही जवाब हैं, एंटरोइड, सवाल नमबर चार, संसार का सबसे पहला सुपर कंप्यूट ऑप्सेंस हैं, 1981, 1980, 1976, and 1995, और सही जवाब है, 1976, दोस्तों, आज का पांचवा सवाल है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम इनमें से क्या है, what is the name of first computer manufactured in India, ओप्सेंस हैं, आरेभट, सिधार्थ, असोक, बुद्ध, सही जवाब है, सिधार्थ, Q6, एक गीगाबाइट कितने बाइट के बराबर होती है, 1 गीगाबाइट is equal to how many bytes, the options are, 1024 KB, 1024 MB, 1024 GB, 1024 TB, correct answer is 1024 MB, Q7, DVD इनमें से क्या है, what is a DVD, the options are, digital versatile disc, digital video disc, dynamic video disc, dynamic versatile disc, the correct answer is digital video disc, Q9, HTTP का उप्योग इनमें से कौन करता है, Which of the following uses HTTP, the options are, web page, server, worksheat, workbook, सही जवाब है, web page, सवाल नमबर 10, PC का पूरा नाम इनमें से क्या होता है, what is the full form of PC, Public computer, personal computer, private computer, या फिर A और B और C दोनों, सही जवाब है, personal computer, दोस्तों 11 सवाल, 11 सवाल के तरफ पढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप हमारे इस चैनल पर हैं, तो प्लीज इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें, ताकि आपको हमारी future notification के वीडियोज मिल सकें, बेल आइकन जरूर दबाएं, और दोस्तों, आपको हमारे वीडियोज यदि पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज जरूर लाइक करें, एक लाइक तो बनता है, दोस्तों 11 सवाल है, software का प्रात्मे कुदेश्य है, डेटा को इन में से किस में बदलना होता है, The primary purpose of the software is to convert the data into, the options are, program, सूचना, website, object, the correct answer is, सूचना. Question number 12, software code में तुटिया ढूणने की एक प्रिक्रिया इन में से कौन सी है, which of the following is the process of finding errors in software code, Options are, testing, debugging, compiling, running, और सही जवाब है, debugging. सवाल number 13, संपूर्ण computer प्रणाली के लिए, संप्रियान, संप्रिशन नियंत्रन कौन करता है, who controls the communication for the entire computer system? The options are, motherboard, processor, semiconductor, co-processor. सही जवाब है, motherboard. सवाल number 14, Twitter का सबसे अधिक यूजर, Twitter एक social site है, Twitter का सबसे अधिक यूजर इन में से कौन से देश में है, Twitter which of these countries has the largest number of users on Twitter. The options are, Japan, America, Turkey या फिर Australia. सही जवाब है, Turkey. सवाल number 15, Unix का, Unix का विकास इन में से कौन से साल में हुआ था? In which of these years was Unix developed? The options are, 1960, 1965, 1969, 1975. Correct answer is, 1969. 16 सवाल है, इन में से कौन से सबसे बड़ा, सबसे महंगा और सबसे तेज कंप्यूटर है? Which of the following is the biggest, most expensive and largest computer? The options are, Supercomputer, Laptop, Personal Computer या फिर Notebook. Correct answer is, Supercomputer. सवाल number 17, सामाने रूप से प्रीप्त किये जाने वाला computer इन में से कौन सा है? Which of the following is the commonly used computer? The options are, Digital Computer, Optical Computer, Hybrid Computer या फिर Analog Computer. और सही जवाब है, Digital Computer. सवाल number 18, भारत में विक्सित, परम सुपर कंप्यूटर का अभिकास इन में से कौन सी सलस्था ने किया था? Which of these organizations have developed the param सुपर कंप्यूटर developed in India? IIT Kanpur, IIT Delhi, CDEC या फिर BAK? The correct answer is, CDEC. हमारा सवाल number 19 है, आधुनी कंप्यूटर की खोज सबसे पहले कौन से साल में की गई थी? In which year was the first modern computer invented? दोस्तो, options है, 1949, 1951, 1946 या फिर 1947. सही जवाब है, 1946. आज का बीस्वा और आखरी सवाल, दोस्तो, इंटरनेट के पते के अंदर, HTTP का सही विश्थरित रूप इनमें से क्या है? Which of the following is the correct form of the term HTTP within Internet Address? Options are, Higher Text Transfer Protocol, Higher Transfer Text Protocol, Hybrid Text Transfer Protocol, Hypertext Transfer Protocol. The correct answer is, Hypertext Transfer Protocol. Yes, तो दोस्तो, यही थे हमारे आज के 20 सवाल, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएंगे, और दोस्तो, चलते हैं हमारे Super Computer की तरफ, Super Answer की तरफ. आज का Super Question था, LinkedIn का मुख्याले कहां है? Where is the headquarters of LinkedIn? The options are, United Kingdom, Italy, France या फिर अमेरिका. दोस्तो, इसका जो सही जवाब है, वो है, अमेरिका. और अमेरिका में, Sunnyvale, California, United States में, इसका जो Headquarter है, वो है. तो दोस्तो, यह था आज का हमारा Episode. उम्मीद करूँगा, तो बहुत पसंद आया होगा. और प्लीज, यदि आपको पसंद आया है, तो हमारे चैनल को जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें. अगर आज आप इस चैनल पर नए हैं, पैल आइकन को जरूर दबाएं. दोस्तो, बहुत महिनत करें हैं हम आपके लिए ये विडियोज बनाने के अंदर. और दोस्तो, हमें आपके प्याल और सपोर्ट की बहुत जरूरत है. प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें चैनल को लाइक करें वीडियोज को लाइक करें और इनको ज्यादा से ज्यादा से एर करें तो दोस्तों, आज बस इतना ही मिलते हैं कल फिर से नए अपसोड में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभारत